residents अब भोत आपको बता दे कि एक के बार एक श्वट लगाने वाली यह लर्की महज 11 साखी है और इसका नाम रैनुका है दोस्तो इस लर्की का वीडियो सोश Apple device से वाइरल हो रहा है दोस्तो इस लर्की का वीडियो वाइरल ल यडि शुरिया के नाम से हाल ही M entra nights हुई एक 13 साल की लड़की मॉमल मेहर के बाद सामने आया है इस क्राकी का वीडियो दोस्तो इस लड़की का भी जबाब नहीं है बैटिंग में उम्र के हिशाब से इतनी कौन उम्र की लागी इतने अच्छे से संदार और धुमलार बैटिंग से सभी फ्रेंज का दिल मोहलिया है अपने लाजबाब बैटिंग से गाँवालों को खुश करने वाली रेनुका एक वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वायरल हुआ है दोस्तो इस वायरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि यह लड़की एक के बार एक लगताथ सोट पर सोट लगाय जा रही है इस वायरल वीडियो से परभायुत होकर बीजेप यद्धर सतीश पुनिया ने भी इस possible इलाके की परिया पंचायत के रामिन तलाफ जाने वाली है रेनोका रामिन तलाफ गाओं या प्रात्मिक बिड़्याली की पांचवी कप्शिया कणशा की शात्रह है पांचवी क्लास में पढ़ती है । हि को एक मजधूर दंपती यानि मजधूर मता-पिता की बेटी है ह पिछले दस सालों से गुजरात में मजदूरी कर रहे हैं, रिनुका और उसका भाई गाउ में अपने 80 साल की दादी के साथ जोपड़ी में रहती है, बस्तोर रिनुका के माता-पिता मजदूरी करके गुजरात से जो कुछ पैसा भेजते हैं, इस से घर का घुजारा बम उसक कामों को शंभालती है, इतनी जिम्मदारियों से, दोस्तों इतनी जिम्मदारियों के बावजूद भी रिनुका के किर्केट के फ्रैसन कभी कम नहीं होते हैं, इसकूल के दवरान हाफ टाइम हो या फिर खाली कलास, रिनुका उसका पूरा फैदा उठाते हुए किर्केट ट्रैनिक देते हैं, रिनुका के इस दुवधार परफर्मेंस से परभावत होकर, बीजे पिया धर्च अपने ट्वीटर पर रिनुका फोटो सेयर किया और उन्होंने लिखा, मुझे बहत प्रसंता है कि बिन्दा सोट खेल रही प्रताप गर की लर्की को भी किर्केट कीट मिल गया है, बेटिया खेलेगी और आगे बढ़ेगी तो देश का शुवभिमान बढ़ेगा, बेटी को उजवल भविश की धेर सारी सुवकाम लाएं, दोस्तों बताया यहां भी जास रहा है कि बीजे पिय धर्च सतीश पुनिया ने रोनिका से फोन पर भी बात किया और म आडल हुई थी, इस वीडियो में 13 साल की लगी मोमल बालो की रेट पर शोट लगाती हुई, साफ दिख रही थी, शूरी कुमार की आदाज में या शूरी कुमार के स्टाइल में चवका जगाती हुई, देखी जा सकती थी, इस वीडियो को देखते हुए, राजदीतिक देने के लिए धन्यवाद दोस्तों